सुशील कुमार मोदी जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष को लेकर बयान दे रहे हैं कि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष को मुंगेर में हराने के लिए bjp का एक साधारण कार्यकर्ता ही काफी है। अब sushil modi जी से हमारे कुछ सवाल हैं कि वो बताएं कि भारतीय जनता पार्टी में कैसे बाइफर्केशन होता है कि कोई नेता या कार्यकर्ता साधारण कैसे है और खास कैसे है। ये आम और खास का जो विभाजन है वो भारतीय जनता पार्टी कैसे करती है, और सुशील कुमार मोदी जी खुद आम में आते हैं या खास में आते हैं, या इतने दिनों में भारतीय जनता पार्टी के अंदर उनको दरकिनार करके उनकी स्थिति आम और खास से भी अलग राजनीतिक चटनी के रूप में बना दी गई है। सुशील कुमार मोदी जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष या हमारे नेता नीतीश कुमार जी के खिलाफ सिर्फ इसलिए बोलते हैं ताकि राजनीतिक रूप से भाजपा के अंदर जिंदा रह सकें। और हम लोगों ने तो खुला चैलेंज दिया था, गृह मंत्री जी का दौरा कार्यक्रम ये लोग मुंगेर में करवा रहे थे। अगर सच में आंकना है कि आपकी कितनी क्षमता है तो गृह मंत्री जी चुनाव लड़कर देख सके, लेकिन सुशील कुमार मोदी जी ने साधारण कार्यकर्ता के विषय में कहा तो बताएं कि वो साधारण है या खास है। और अब तो उनका भी कार्यकाल कुछ दिनों में समाप्त हो जाएगा, हो सकता है राजनीतिक रूप से फिर भारतीय जनता पार्टी उनको सड़क पर ला दे। तो चैलेंज आप ही क्यों नहीं स्वीकार कर लेते हैं? राजनीतिक रूप से दो दो हाथ क्यों नहीं कर लेते हैं? यह जो ललन सिंह जी का फोबिया है ना, दिन रात आपके दिमाग में घुसा हुआ है और उनकी स्वीकार्यता पूरे बिहार में है। मुंगेरवासी उनको फिर लाखों वोटों के अंतर से जिता कर भेजेंगे और आप लोगों की स्थिति राजनीतिक रूप से बद से बदतर हो जाएगी। सुशील कुमार मोदी जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष को लेकर बयान दे रहे हैं कि हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष को मुंगेर में हराने के लिए bjp का एक साधारण कार्यकर्ता ही काफी है। अब sushil modi जी से हमारे कुछ सवाल हैं कि वो बताएं कि भारतीय जनता पार्टी में कैसे बाइफर्केशन होता है कि कोई नेता या कार्यकर्ता साधारण कैसे है और खास कैसे है। ये आम और खास का जो विभाजन है वो भारतीय जनता पार्टी कैसे करती है, और सुशील कुमार मोदी जी खुद आम में आते हैं या खास में आते हैं, या इतने दिनों में भारतीय जनता पार्टी के अंदर उनको दरकिनार करके उनकी स्थिति आम और खास से भी अलग राजनीतिक चटनी के रूप में बना दी गई है। सुशील कुमार मोदी जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष या हमारे नेता नीतीश कुमार जी के खिलाफ सिर्फ इसलिए बोलते हैं ताकि राजनीतिक रूप से भाजपा के अंदर जिंदा रह सकें। और हम लोगों ने तो खुला चैलेंज दिया था, गृह मंत्री जी का दौरा कार्यक्रम ये लोग मुंगेर में करवा रहे थे। अगर सच में आंकना है कि आपकी कितनी क्षमता है तो गृह मंत्री जी चुनाव लड़कर देख सके, लेकिन सुशील कुमार मोदी जी ने साधारण कार्यकर्ता के विषय में कहा तो बताएं कि वो साधारण है या खास है। और अब तो उनका भी कार्यकाल कुछ दिनों में समाप्त हो जाएगा, हो सकता है राजनीतिक रूप से फिर भारतीय जनता पार्टी उनको सड़क पर ला दे।
तो चैलेंज आप ही क्यों नहीं स्वीकार कर लेते हैं? राजनीतिक रूप से दो दो हाथ क्यों नहीं कर लेते हैं? यह जो ललन सिंह जी का फोबिया है ना, दिन रात आपके दिमाग में घुसा हुआ है और उनकी स्वीकार्यता पूरे बिहार में है। मुंगेरवासी उनको फिर लाखों वोटों के अंतर से जिता कर भेजेंगे और आप लोगों की स्थिति राजनीतिक रूप से बद से बदतर हो जाएगी।